Hello everyone, welcome back to my channel viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? चलिए देखते हैं कि आज रात आपके पर्सन के मन में क्या है, क्या सोच रहे हैं वो, क्या चल रहा है उनकी लाइफ में, उनके लेट नाइट थॉट आपको लेके क्या है। तो जनरल रीडिंग है, जितना भी आपसे रेजोनेट है वो क्लेम करना बिल्कुल भी ना भूलें। रीडिंग सभी के लिए की जा रही है तो कुछ आपसे रेजोनेट होगा, कुछ किसी और से होगा, इस बात का ध्यान रखिए। रीडिंग मैच होती है आपसे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब को ज़रूर कर दीजिए। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। ओके, तो चलिए देखते हैं कि आज रात आपके पर्सन के मन में आपको लेके क्या है। So please universe angels please guide करें, बताएं आज रात मेरे व्यूवर्स के पर्सन के मन में इनको लेके क्या है, उनके आज रात के लेट नाइट थॉट प्लीज़ हमें बताएं। यूनिवर्स एंजल्स प्लीज़ गाइड करें। Okay, so let's see. We have the Hierophant, Knight of Pentacle, we have Judgment, Nine of Sword. Okay, Queen of Cups, Knight of Cups, we have Star and the Ten of Cups. Bottom से हमारे पास आए हैं King of Cups and the Hangman. Viewers, अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे पास में किंग और क्वीन दोनों ही एक ही सिमिलर, अ, उसके आए हैं, एनर्जी के आए हैं। तो मैं यहाँ पे अगर देखूँ ओवरऑल एनर्जी जो आपके लिए मेजर आई है आज की एनर्जी, ठीक है, जैसे मेजर ट्रांसफॉर्मेशन है, मेजर, अ, कुछ बदलाव आपके पर्सन के अंदर ज़रूर आज रिप्रेजेंट होते हैं। अच्छा, मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ व्यूवर्स कि कहीं ना कहीं आप या तो आप दोनों एक दूसरे के साथ में शादीशुदा हो सकते हैं या दोनों ही अलग-अलग, जैसे लाइक अ मैरिड एनर्जी मुझे यहाँ पे ज़्यादा फील हो रही है, या फिर डिवाइन कपल, ठीक है, क्योंकि किंग एंड क्वीन दोनों ही सेम डेक का यहाँ पर आना एक तरह के यही दिखाता है, जैसे लाइक अ सोलमेट कनेक्शन और डिवाइन कनेक्शन, जिसको, जिस पे वर्क करना ज़रूरी है, जिसको समझना बहुत ज़रूरी है, जिसकी अहमियत को, अ, मे बी आप और आपके पर्सन को समझना यहाँ पे ज़रूरत है, ठीक है, कि आप लोग बने ही एक दूसरे के लिए हो, मेड फॉर ईच अदर वाली एनर्जी गाइस मुझे यहाँ पे फील हो रही है। लेकिन हाँ, एक तरह की नेग्लिजेंसी यहाँ पे ज़रूर दिखाई गई है, उसी नेग्लिजेंसी का असर यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड में नज़र आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपके पर्सन का जो पॉइंट ऑफ व्यू है आज यही दिखाई देता है कि वो अपने आपसे दूर है, आपसे जैसे कि उनकी, अ, उनको दूरी का एहसास हो रहा है, उनको अपनी गलतियों का एहसास हो रहा है, उनको जजमेंट क्या है, जजमेंट ये है कि आपके अंदर जो कुछ आपके अंदर कमियां हैं, ठीक है, आप उनको समझ पा रहे हो, आपके, आपकी एक डिज़ायर, सच्ची डिज़ायर, ठीक है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अगर देखें तो कि आप सबसे पहले अपने उस आस्पेक्ट पे देख पा रहे हो कि आपने कहाँ पे क्या-क्या गलतियाँ की हैं, क्योंकि गलतियाँ यहाँ पे रियलाइजेशन हो गई हैं। दूसरा यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ एक, एक आस्पेक्ट ये भी दिखाता है कि आप जिस सिचुएशन में हो, आपके पर्सन जिस सिचुएशन में हैं, वो वहाँ पे अपने आप को ऐसा महसूस कर रहे हैं कि इनको यहाँ से, अ, इस कैद से निकलना है, इन सिचुएशन, इस सिचुएशन से निकलना है, इन तनावों से निकलना है। तनाव बहुत है आपके पर्सन को। यहाँ पे मैं तनाव की स्थिति कहीं ना कहीं देख पा रही हूँ। एक मैं यहाँ पे एक चीज़ और देखूँ, जैसे कि मैंने बोला था आप लोग एक दूसरे के लिए डिवाइन कपल हो सकते हैं, लेकिन डिवाइन कपल होने के बावजूद भी आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स बहुत हैं, ठीक है, कि इतना आसान नहीं है आपका सफ़र एक दूसरे के साथ में, या आपके पर्सन को जैसे कि समझ में आ रहा है उन्होंने आपसे प्यार तो किया, सेम एनर्जी है जिस तरह से आपने उन्हें चाहा आपके पर्सन ने भी आपको चाहा, ठीक है। आप दोनों के बीच में कुछ भी किसी तरह का कोई छल कपट तो मुझे नहीं यहाँ पे वैसे अगर देखा जाए तो ये इस पर्सन का वो चीज़ नज़र, नज़र नहीं आ रही कि इन्होंने सिर्फ आपके साथ में रिलेशनशिप इसलिए बनाई कि इनको आपके साथ में रहना था फॉर अ टाइम बीइंग, फिर आगे निकल जाना था, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि जो चाहते आपकी भी वही हैं, इनकी भी वही हैं, लेकिन यहाँ पे आप दो लोगों के बीच में एक तरह का, अ, प्रॉब्लम्स जो है, जो है बहुत, उनकी लाइन बहुत लंबी लग गई है, कतार बहुत लंबी लग गई है, जिनसे आपके पर्सन निकल नहीं पा रहे। जैसे कि इनके ऊपर किसी का डिसीजन बहुत हावी कर दिया गया है, ठीक है। कहते हैं ना कि जैसे कि इम्प्रिजनमेंट कर देना, किसी को सज़ा दे देना कि तुम ये नहीं कर सकते, तुम उसके नहीं हो सकते, या तुम्हारा उसके साथ में रिश्ता नहीं हमें एक्सेप्टेड है, समथिंग लाइक, ठीक है। तो यहाँ पे मैं किसी का ऐसा ही यहाँ पर हुक्म आपके पर्सन के ऊपर देख पा रही हूँ, इस रिश्ते के ऊपर देख पा रही हूँ जो चला है। और यहाँ पे आज का, आज की एनर्जी गाइस यही दिखाती है कि ये आपके पर्सन अपनी लाइफ में इन बंधनों से रिलीज़ हो जाना चाहते हैं। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या-क्या है आपके रिलेशनशिप में, एक तो कास्ट इश्यूज हो सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे, अ, रिलीजियस फैक्टर हो सकता है, ऑर्थोडॉक्सी यहाँ पे शामिल है, यहाँ पे मनी मैटर शामिल है, यहाँ पे अपनी, अपनी वैल्यू की कोई अपनी बहुत ज़्यादा समझ रहा है, ठीक है। यहाँ पे यही चीज़ें गाइस मुझे ज़्यादा नज़र आ रही है कि कहीं ना कहीं समझौते की एक कमी है। और समझौते की कमी क्यों है? क्योंकि बुद्धि, बुद्धि देखो अच्छी भी होती है, बुद्धि यहाँ पे बुरी भी होती है। आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल कैसे करते हो, है ना। बुद्धि तो ऊपर वाले ने सबको एक जैसी दी है, उसको अच्छा या बुरा में कन्वर्ट इंसान खुद करता है। तो मुझे यहाँ पे यही नज़र आ रहा है कि बुद्धि का असर यहाँ पे ज़्यादा है। जैसे कि लोगों का जो पॉइंट ऑफ व्यू है इस कनेक्शन को देखने का वो थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, उनकी अपनी सोच हो सकती है। दूसरा यहाँ पर आपके पर्सन की भी एक अलग सोच हो सकती है, जिसको मैं यहाँ पे कहीं ना कहीं रिलीज़ होने की एक चाहत को देख पा रही हूँ। आपके पर्सन यही चाहते हैं, ये देखो दुआएं हैं यहाँ पे कि ये जो चीज़ें उनके साथ में हुई है, इस रिश्ते में हुई हैं, ये रिलीज़ हो जाएँ, ये निकल जाएँ, इनको एक चांस मिल जाए। ये आ, ये मतलब, अ, अपने आप को ऐसा महसूस कर रहे हैं जैसे कि इनको कुछ चाहिए, इनको कुछ चाहिए, एक फ्रीडम चाहिए आपके पर्सन को। जिस लाइक अ ये फ्रीडम चाहने वाले मुझे पर्सन नज़र आ रहे हैं, ताकि अगर उन्हें फ्रीडम वहाँ से मिले, इनको परमिशन मिले वहाँ से, तो ये आपका रिश्ता पा सकें, ठीक है, ये आपका रिश्ता पा सके। क्योंकि मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ ये जो पर्सन है आपका, आपके साथ में एक जर्नी ऑफ लव कहते हैं ना, यहाँ पे नाइट ऑफ कप्स आना यहाँ पे जर्नी ऑफ लव को रिप्रेजेंट करता है कि इंसान लाइफ में अपने रिश्तों में आगे बढ़ना चाहता है, अपने रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाहता है, एक स्टेबिलिटी अपने रिलेशनशिप में चाहता है जिसमें अब उतार चढ़ाव ना आए, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी उतार चढ़ाव आप दोनों देख चुके हो इस रिलेशनशिप के अंदर, है ना। यहाँ पे मैं देखती हूँ कि आपके पर्सन को यहाँ पे जैसे कि वो एक लॉयल्टी आपको अपनी साबित करना चाहते हैं कि वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं कोशिश कर रहा हूँ या कर रही हूँ, या फिर मैं ये करके दिखाऊंगी अपनी लॉयल्टी आपके लिए साबित, तुम मुझे इस तरह से मत देखो, ठीक है। या तुम अपनी सोच जो कहते हैं ना एक जजमेंटल हो जाना, आपके पर्सन आपको ऐसे ही सोच रहे हैं कि अगर तुमने मेरे को लेके एक सोच बना ली है, कुछ गलतियां अगर मुझसे हो गई हैं तो डजेंट मीन कि ये चीज़ें मैं रेक्टिफाई नहीं कर सकती या नहीं कर सकता। इन चीज़ों से मैं ओवरकम करके दिखाऊंगा, अपने आप को प्रूव करके दिखाऊंगा, आपके आप को साबित करके दिखाऊंगा, ये दिखाऊंगी। जैसे कि यहाँ पे एक लॉयल्टी को साबित किया जा रहा है, साबित करने की यहाँ पे बात की जा रही है। हाँ, उन्हें पछतावा बहुत है अपनी, अगर उन्होंने इन, इनसे किसी भी तरह का जैसे कि प्रॉब्लम हुई है आपके पर्सन से इस रिलेशनशिप के अंदर, वो आपके लिए जो आ, करना चाहते थे वो नहीं कर पाए, क्योंकि यहाँ पे मैं एक जैसे मैंने बोला ना, कुछ इनके ऊपर थोपा गया है, ठीक है, उसके दबाव में आके आपके पर्सन ने कहीं ना कहीं ये किया है, तो ये मैं देख पा रही हूँ। और Viewers यहाँ पे मैं अगर मैं देखूँ एक मैसेज जो मुझे और मिलता है, एक तो दबाव तो आपके पर्सन पे था ही था, दूसरा यहाँ पे ये कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं कि इनको अपनी लाइफ में इनसे कुछ ऐसे रिश्ते भी बने हैं, ठीक है, जिनको लेके आज आपके पर्सन को पछतावा होता है। क्योंकि यहाँ पे अगर मैं देखूँ, यहाँ पे हैंगमैन है, यहाँ पे टू ऑफ वैंड्स है। अब यहाँ पे एनर्जी गाइज यही रिप्रेजेंट करती है, अगर आप देखेंगे कि इन इन्होंने अगर अपनी लाइफ में चॉइसेस रखी हैं, इन्होंने अपनी लाइफ में अगर आपकी तरफ देख करके भी अनदेखा किया है, आपके साथ में कनेक्ट होने की चाहत को इन्होंने नहीं, मतलब कहते हैं ना, पूरा नहीं किया, या फिर अपनी लाइफ में इनको पता था कि ये क्या कर रहे हैं, किस राह पे चल रहे हैं, क्या इनको लिए सही है, क्या इनके लिए गलत है। तो अगर आपके पर्सन ने ये चीज़ें नहीं देखी, एक, एक इनको सिर्फ अगर अपनी लाइफ में थोड़ा सा कहते हैं ना इंजॉयमेंट करना था, इंजॉयमेंट पर्पस से अगर रिश्ते बनाने थे, तो ये कहीं ना कहीं आपके पर्सन को आज समझ में आ चुका है कि ये इनको नहीं करनी थी गलतियाँ, ठीक है, क्योंकि मेच्योरिटी यहाँ पर आई है यहाँ पे, और इसी मेच्योरिटी का असर है जो आपके पर्सन इस रिलेशनशिप की अब अहमियत को यहाँ पे समझ पा रहे हैं। ओके, तो यहाँ से मैं कुछ कार्ड लेना चाहूँगी आज रात आपके लिए, देखते हैं आपके लिए यहाँ पे क्या मैसेजेस हैं।
Okay, so we have theft. Theft की एनर्जी गाइस वही दिखाती है कि इनसे कोई ना कोई गलतियां हुई हैं, चोरी छुपे पीठ पीछे आपके करा है आपके पर्सन ने आपके साथ में, और मतलब उन्हीं चीज़ों का आज आपके पर्सन को यहाँ पे वही रिपेंट वाली एनर्जी, पछतावे वाली एनर्जी है, एक गिल्टी वाली एनर्जी है कि ये मुझसे, मैंने, मुझे ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए थी, जैसे कि कुछ था इनसे हो गया, बहक गए आपके पर्सन, कुछ ऐसा ही यहाँ पे है। देखो है ना, फेथफुलनेस, मैंने कहा ना अपनी अपनी लॉयल्टी आपको साबित करना चाहते हैं, कहना चाहते हैं कि वही मुझसे हो गई गलती, लेकिन अब मैं आपके लिए लॉयल्टी साबित करूंगा, आपके लिए वो सब चीज़ें करके दिखाऊंगा, ये करके दिखाऊंगी जिससे आपको मुझ पर ट्रस्ट हो जाए कि मैं ऐसा नहीं हूँ या फिर मैं ऐसा नहीं रह गया, अब अब मैं बदल चुकी हूँ या बदल चुका हूँ, राइट। जो हमने यहाँ पर अभी टैरो से देखा वही यहाँ पे ओरेकल कार्ड भी दिखा रहे हैं, तो सेम एनर्जी को यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है। देखो यहाँ पे हीलिंग की एनर्जी है, यहाँ पर मैं आपके पर्सन को देख पा रही हूँ कि उनको ज़रूरत है आपकी, आपके साथ की और इस रिश्ते को कहीं ना कहीं हील करने की। वही एनर्जी यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रही है कि they want to second chance, healing चाहते हैं, मतलब क्या है, वर्क करना चाहते हैं इस रिश्ते पे। अब यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि वो समझ चुके हैं कि इनसे कहाँ कहाँ क्या क्या गलतियाँ हुई हैं, चलो उनको सही करते हैं, उनको सॉर्ट आउट करते हैं, ठीक है। जैसे कि आपकी मेंटालिटी बदलना चाहते हैं। मिस फॉर्चून है, ठीक है, यहाँ पे, और यहाँ पे सर्वेंट है। ऐसा नज़र आ रहा है जैसे कि ये आपका इनकी लाइफ से जाना, आपका रिश्ता इनसे दूर होना, कहीं ना कहीं इनके लिए कहना एक ऐसा समय लेके आ गया जिसमें इनकी लाइफ में बहुत कुछ बदल गया, इनकी लाइफ से वजह से बहुत कुछ चला गया, ठीक है। जैसे कि एक अच्छा भाग्य था, उस अच्छे भाग्य को मिस फॉर्चून में इन्होंने खुद बदला, जस्ट बिकॉज कि इन्होंने कुछ ऐसी गलतियां करी हैं। यहाँ पे थेफ्ट की एनर्जी यहाँ पे वही दिखाती है कि कुछ चोरी कर लेना, चोरी चोरी नॉट जस्ट लाइक अ चोरी की, मैं ये नहीं कहूँगी कि आपके घर से मनी लेके चले गए, नहीं, यहाँ पे ये कहेंगे कि एक विश्वास को चुराया गया, एक विश्वास को तोड़ा गया। यहाँ पे वो है कि आपने जिस पे ट्रस्ट किया, आपने जिसको अपने घर में एंट्री दी, अपने दिल में एंट्री दी, उस पर्सन ने ही कहीं ना कहीं यहाँ पर आपके पर्सन जो रिश्ते को, विश्वास को, उसकी नींव को हिला दिया, वही यहाँ पे मिसफॉर्चून लेके आ गया। और ये पर्सन अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि मुझे जब मैं तुम्हारे साथ में था या थी तो मेरी लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ थी, ठीक है, अब मुझे तुम्हारे साथ में नहीं हूँ तो मेरी लाइफ में ये सब चीज़ें घटनाएं घट रही हैं और मैं अपनी एक प्लेस को लूज़ कर चुका हूँ या लूज़ कर चुकी हूँ। तो इनको ये अपना, आप इनको समझ में आ चुका है कि इनको अब अपनी लाइफ में अगर वो चीज़ें दोबारा पानी है, वही इज्जत आपकी नज़रों में दोबारा पानी है, तो उनको वर्क करना पड़ेगा और इसी के लिए वर्किंग मुझे नज़र आ रहे हैं, राइट। तो ये है व्यूअर्स आज आपके लिए यहाँ पे रीडिंग। चलिए कुछ चैनल मैसेज लेते हैं आपके लिए। तो चलिए देखते हैं चैनल मैसेज आपके लिए क्या है आज रात आपके पर्सन के।
Please universe angels please बताएं चैनल मैसेज इनके पर्सन के इनको लेके क्या है आज रात के। ओके, देखो वही है एनर्जी प्लेयर वाली है ना, कि मतलब विश्वास थोड़ा सा वो करा गया, वही एनर्जी है, सबसे पहले ही वही आ रहा है। आजकल ये कार्ड बहुत आने लगा है क्योंकि कहीं ना कहीं आप में से जो आपके पर्सन है वो इस तरह की गलतियां कर चुके हैं और इस गलतियों से वो ओवरकम नहीं कर पा रहे हैं। उनको इस बात का एहसास है, इल्म है उनको कि उन्होंने जो करा है वो सही नहीं किया है, ठीक है, कि रिश्ते अलग बनाना, एक्स्ट्रा अफेयर चलाना, बाहर रहना, छुपाना बातें, रिश्ते नए नए डेवलप करना, ये सब चीज़ें। तो इसीलिए कन्फेशन बहुत है क्योंकि इनको गिल्टी है। कन्फेशन कौन करता है? जिसको इस बात का अफसोस हो, तो ये अफसोस में है। आई कांट ट्रस्ट यू कि यहाँ पे एनर्जी है व्यूअर्स, यहाँ पे I don't have the strength to face face you. यहाँ पर आपके पर्सन ये भी कह रहे हैं कि वो आपको फेस नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। एक यहाँ पे व्यूअर्स एक देखो यहाँ पे एनर्जी क्या दिखाती है कि इंसान ने गलतियां कर दी, उसको एहसास भी है, सब कुछ है, पर कुछ लोगों के अंदर मतलब ऐसा होता है ना, कुछ लोग तो बोल्ड होते हैं कि सामने से बोल देते हैं कि यार मुझसे गलती हो गई, लेकिन कुछ लोग अपनी नज़रों में इतने गिर जाते हैं कि वो इतनी हिम्मत जुटा ही नहीं पाते कि बोल सकें। वो खुद से बोलते हैं, खुद से बातें करते हैं, पर सामने जिससे बोलना चाहिए उससे नहीं बोल पाते हैं। अगर वो बोल दें तो माफ़ी मिल जाए, रिश्ते बेहतर हो जाएं, लेकिन वो इतनी भी हिम्मत नहीं कर पाते। हाँ, गलती करने की हिम्मत होती है पर गलती कन्फेस करने की हिम्मत नहीं आ पाती है। I feel embarrassed for my mistake. देखो मैंने बोला ना, हिम्मत नहीं आ पाती है, एम्बेरसमेंट है, शर्मिंदगी है। गेट क्लोज, करीब नज़दीकियाँ बढ़ाना चाहते हैं। I think of you at night before sleep. हम लेट नाइट रीडिंग कर रहे हैं और लेट नाइट रीडिंग का ही ये मैसेज आया है कि रात में सोने से पहले वो आपके बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। तो ये है व्यूअर्स रीडिंग आज आपके लिए। आई होप आपके साथ में रीडिंग रेजोनेट हुई होगी। अगर हुई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ओके, तो चलिए व्यूअर्स मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care yourself, God bless you viewers, thank you watching guys, bye bye.